हेलो फ्रेंड, मैं Monika marwaha, मेरे चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ Gajar का halwa, वो भी बिल्कुल halwai style में, क्योंकि अक्सर आपने देखा होगा जब भी हम हलवाइयों के पास Gajar का halwa लेने जाते हैं तो उनके हलवे में कितनी शाइनिंग होती है और उनकी हलवे का कलर भी कितना लाल होता है। आज हम उसी तरीके से Gajar का halwa बनाएंगे। चलो देर ना करते हुए अब हम बनाना शुरू करते हैं बिल्कुल halwai style में Gajar का halwa। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिएगा और इसे Like और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। ऐसे मैं आपके लिए आगे भी इंटरेस्टिंग रेसिपी लेकर आती रहूँगी। चलो देर ना करते हुए अब हम बनाना शुरू करते हैं Gajar का halwa। सबसे पहले हम एक कढ़ाई ले लेंगे। कढ़ाई के अंदर मैंने एक लीटर के करीब दूध डाल दिया है। यहाँ पर मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। इसको हमने लगातार चलाना है। फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम ही रखा है। इसको हम लगातार चलाएंगे जब तक दूध हमारा गाढ़ा नहीं हो जाता। हम घर पर ही मावे को तैयार कर रहे हैं। तो ये कम से कम हमें एक लीटर के लिए कम से कम डेढ़ घंटे के करीब हमें समय लगेगा। इसको हमने लगातार चलाना है जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। अब दूध हमारा गाढ़ा होना शुरू हो चुका है और कम से कम एक घंटा हो चुका है मुझे इसको पकाते हुए। अभी हमने इसको और पकाना है जब तक कि दूध बिल्कुल सूख नहीं जाता। अब फ्लेम को मैंने लो कर दिया है। अब लो फ्लेम पर ही हम इसको पकाएंगे। हमने इसको लगातार चलाना है जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता। अब दूध हमारा काफ़ी हद तक सूख चुका है, मावा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम बंद गैस पर ही इस मावे को पाँच मिनट और पकाएंगे, क्योंकि इसके अंदर इतनी हीट है कि ये इसके अंदर ही पाँच मिनट और पकाने पर यह काफ़ी हद तक गाढ़ा हो जाएगा। अब हम इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा। जब तक मावा हमारा ठंडा हो रहा है तब तक हम गाजरों का halwa तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैं एक किलो गाजर का halwa तैयार कर रही हूँ। इसके लिए मैंने एक किलो गाजर ले ली है। जो इसके आगे का हिस्सा है अब हम इसको चाकू से काट कर अलग कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक पीलर ले लिया है। पीलर से मैं इनके छिलकों को निकाल कर अलग कर दूंगी। ऐसे ही हमने सारी गाजरें ले लेनी है। इसके छिलकों को हमने निकाल लेना है। इसके बाद हम इसको अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि गाजरों के ऊपर बहुत मिट्टी लगी होती है। इसको साफ़ करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए इसको हम अच्छे से धोकर ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने सारी गाजरों को अच्छे से धो लिया है। अब मैं इसको ग्रेटर से ग्रेट कर लूँगी। ऐसे ही हमने सारी गाजरों को अच्छे से ग्रेट कर लेना है। हमने इसको मिक्सी में नहीं काट कर पीसना, इसको हम ग्रेटर से ही ग्रेट करेंगे, क्योंकि ग्रेटर से ग्रेट करने पर इसके अंदर बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है।
अब हमने सारी गाजरों को ग्रेट कर लिया है। अब ये सारी गाजरें हमारी ग्रेट होकर तैयार हैं। अब हम इसको एक कढ़ाई ले लेंगे। कढ़ाई के अंदर मैं इन गाजरों को डाल दूँगी। सारी गाजरें हमने इसके अंदर डालकर इसको अब हमने पकाना है। सबसे पहले हम गाजरों को पकाएंगे। गाजरों को हमने घी में नहीं पकाना है, गाजरों को हमने चीनी के अंदर ही पकाना है, क्योंकि हम बिल्कुल हलवाई जैसे बना रहे हैं। हलवाई क्या करते हैं, गाजर और चीनी को अच्छे से पहले पका लेते हैं। इससे यह फ़ायदा होता है कि इसका कलर है जो बिल्कुल लाल ही रहता है, मेंटेन रहता है और ये बिल्कुल फीका नहीं पड़ता। अब हम इसको ढककर कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए इसको अब हम पकाएंगे। 20 से 25 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन उठाकर देखेंगे। चीनी बिल्कुल पिघल चुकी है, गाजरें भी थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी हैं। इसको अभी हम 10 मिनट खोलकर पकाएंगे। इसका ढक्कन हमने उठा दिया है। इसको हम अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और इसको हम अभी ढक्कन लगाकर कम से कम हम इसको 15 से 20 मिनट और पकाएंगे, जब तक गाजरें बिल्कुल सॉफ्ट नहीं हो जाती। इसको हमने तब तक पकाना है। अब हमने इसका ढक्कन उठा दिया है। गाजरें हमारी काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुकी हैं। इसके अंदर मैंने Elaichi के दाने डाल दिए हैं कि इससे कि इसके अंदर बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाएगी। साथ ही मैं इसके अंदर कम से कम 3 चम्मच के करीब इसके अंदर देसी घी डाल दूंगी। अब ये घी थोड़ा सा जमा हुआ है, इसके अंदर डालने से अच्छे से पिघल जाएगा। इसको हमने अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर देना है। घी हमारा इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो चुका है। हमारे गाजर में बहुत ही अच्छी शाइन आ चुकी है, चमक आ गई है और कलर भी देखो इसका बिल्कुल लाल ही है, बिल्कुल फीका नहीं पड़ा है इसका कलर। इसको हमने ऐसे ही लगातार चलाना है। साथ ही मैं इसके अंदर इसको 10 मिनट इसको और पका लूँगी। अब हम इसके अंदर ड्राई फ्रूट डाल देंगे। यहाँ पर मैंने काजू और बादाम लिए हैं, इनको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसको भी हम इसके साथ मिक्स कर देंगे। हमने ड्राई फ्रूट को गाजर के साथ मिक्स कर दिया है। साथ ही मैंने जो Home made Mawa बनाकर रखा है, अब वह ठंडा हो चुका है। इसकी हम 4 से 5 चम्मच हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको भी हम गाजरों के साथ मिक्स कर लेंगे। इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसके, इसको डालते ही इन गाजरों के अंदर कितनी अच्छी शाइन आ गई है। इसको अच्छे से अब हम मिक्स करेंगे। साथ ही मैं इसके अंदर 1 चम्मच के करीब घी और डाल दूंगी। हमने इसके अंदर 1 चम्मच के करीब घी और डाल दिया है। इससे इसके अंदर बहुत ही अच्छी शाइन आ जाएगी। इसका कलर अभी भी लाल ही है, मेंटेन है कलर अभी भी इसका। इसको अच्छे से हम घी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अभी हम 5 मिनट और पका लेंगे कि मावा बिल्कुल अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाए। अब गाजरों में मावा बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया है। अब ये हलवा बिल्कुल हमारा बनकर तैयार है। अगर आपको मेरा ये हलवा पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को Like और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे subscribe भी ज़रूर कीजिएगा। यह खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी है कि इसको आप बार-बार बनाकर देखेंगे।
अगर आपको यह पसंद आता है तो प्लीज़ इसे अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा। और घर के मावे की तो बात ही कुछ अलग होती है, इसलिए जब भी आप हलवा बनाएं मावे को हमेशा घर पर ही बनाएं, क्योंकि बिना मिलावट के जो चीज़ बनती है वो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। अगर आपको यह पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा। Thank you very much.